स्ट्राइक पे आएंगे कप्तान और उनके सामने होंगे अब तक के सबसे प्रभावशाली गेंदबाज Pradeep. पिछला ओवर इनका खासकर बहुत बहुत प्रभावशाली, सिर्फ 4 रन दिए थे और कई बार बल्लेबाजों को बीट किया था।
अच्छी पेस पे डालते हैं, इसलिए काफ़ी तकलीफ देते हैं हर एक बल्लेबाज को।
Jisshu दाएं हाथ के बल्लेबाज, कप्तान भी हैं bengal tigers के, और हालांकि जब कप्तानी कर रहे थे तब ज्यादा कुछ उनके हाथ में था नहीं, क्योंकि जिस तरीके से karnataka bulldozers के बल्लेबाजों ने बल्लेबाजी की थी, हालांकि बीच में स्पिनर्स के जरिए थोड़ी सी वापसी कर पाए थे, लेकिन उसके बाद सब कुछ बिगड़ गया। लेकिन उनका बेस्ट बहुत अच्छा है, 69, स्ट्राइक रेट शायद उतना उम्दा नहीं।
और औसत भी ठीक ठाक 2020 के हिसाब से अगर आप मिडिल ऑर्डर में बैटिंग कर रहे हैं, 20 के ऊपर औसत हो। 150 कर चुके हैं और एक कप्तानी पारी खेलनी पड़ेगी उनको। अच्छी गेंदबाजी, बिल्कुल अच्छी लेंथ पर डाल रहे हैं, थोड़ी सी छोटी, काफ़ी ऊपर नहीं, पर इतनी भी छोटी नहीं कि कट और पुल खेल सके।
100 हार्ट्स इनिशिएटिव के बारे में आपको बता दें, CCL5 will sponsor 100 heart surgeries of underprivileged children. यानी Triple X energy drink, CCL powered by Parle 2020 cookies में क्रिकेट के साथ, एंटरटेनमेंट के साथ चैरिटी भी बहुत उम्दा। एक और बेहतरीन गेंद,
आपने एंटरटेनमेंट की बात की, पर क्या एंटरटेनमेंट थी आज शाम को। 15 छक्के लगाकर एक शतक जड़ाया था Rajeev ने, और आखिरी ओवर तो बस कमाल की थी। 5 छक्के, पहले 2 गेंद पर छक्के, फिर एक डॉट बॉल, तो एक डिसअपॉइंटमेंट थी, क्राउड भी थोड़ा सा नाराज हो गया था, और फिर आखिरी 3 गेंदों में 3 छक्के, क्या बात।
वाइड का इशारा। जी हाँ, जो बल्लेबाज थे उनका नाम था यूसुफ, और दर्शकों को याद रहेगा कि जब युवराज सिंह ने वो 6 छक्के लगाए थे स्टुअर्ट ब्रॉड के खिलाफ, उससे कुछ महीने पहले इंग्लैंड में एक ODI में दिमित्री मैस्करेनस ने उनकी गेंदबाजी पे एक ओवर में 5 छक्के लगाए थे। तो आप देखना पड़ेगा यूसुफ जब अगली बार बल्लेबाजी करने आते हैं क्या वो उस तरीके से मोटिवेट हो पाएंगे या नहीं।
एक और गेंद, इसकी रफ्तार काफी काफी बेहतर गेंदबाजी कर रहे हैं यहाँ पर। सुदीप को थोड़ा सा पता नहीं चल रहा है, इस गेंद की पेस में थोड़े से बीट हो रहे हैं।
यहाँ हालांकि इस ओवर में 4 रन बने हैं, लेकिन सिर्फ 2 रन बल्ले से या 1 रन बल्ले से, उसके अलावा 1 वाइड। आखिरी गेंद 5वें ओवर की, इसके बाद एक और ओवर बचेगा पावर प्ले में, लेकिन उसका भरपूर फायदा अब तक नहीं उठा पाई है bengal tigers. 4 ओवर्स या 5 ओवर्स के बाद 34 पे 1। आज के दिन में शायद पहली बार ऐसा देखने को मिल रहा है कि एक कप्तान 2 ही गेंदबाजों से पूरा अपना पावर प्ले करवा रहे हैं, क्योंकि Dhruv अपना तीसरा ओवर यहां पे डालेंगे। अच्छी गेंदबाजी की है, 2 ओवर में सिर्फ 11 रन दिए हैं और काफी किफायती गेंदबाजी, साथ साथ 1 विकेट उन्होंने ही लिया है। पहली गेंद पे 1 रन। चलते हैं नीचे जहां पे सुप्रीत तैयार है।
Well, it's been a great day here at Bengaluru, although it's getting a bit nippy now, hence the jackets have come on. Now with me are the brand ambassadors of Bengal Tigers. We have Payal and Sayantika. Ladies, aren't you feeling cold?
Yes.
Yes. It's pretty cold here. It's pretty chilling out here. But then we are all warmed up. The players are warmed up, so we are kind of cheering for them.
I think it's great to see that they are not giving up. It's like they're unfazed. It doesn't matter what the weather condition would ever be. They are going on. Great energy, both in there and with the crowds as well. So there's a very different kind of warmth that the stadium brings tonight. But vanity takes over you ladies, doesn't it?
Thank you so much. And I think that's the spirit of cricket. The game itself is very unpredictable. Anything can happen anytime. And if you are like hopeful about it and you work hard towards it, I guess, Anything can happen.
So weather's also playing unpredictable, you're saying. It can be normal and it can get dimpy. Anything can happen.
Anything can happen.
But
You never know. If they play well, you never know. It's too high a score to chase, but then cricket is unpredictable.
Yes, the Karnataka.
what's your energy level right now?
See, I think the Karnataka Bulldozers have nailed it. I mean, they've really played well, all the players, and then we are trying. Yes, we can definitely be hopeful and not give up and keep trying. But they have really played well and they've put up a great score.
That's the spirit. That's the proper sportsman spirit we see here with the brand ambassadors. But having seen the match so far, do you think that today the Bengal Tigers will finally roar?
As I said, that we have to be positive and optimistic, and may the best team win.
So are you cheering or are you roaring?
We are cheering. We are cheering.
Both, I think.
Can we hear a roaring here then?
Yeah, Bengal Tigers!
Roar away. That's it, ladies, from the Bengal Tigers here. Lots of excitement in the fans here. Over to the commentators for now.
शुक्रिया सुप्रीत। एक लेग बाय के साथ स्कोर 38 तक पहुंचता हुआ। आप हमें फेसबुक पे फॉलो कर सकते हैं www.facebook.com/ccl2020। इस ओवर में सिर्फ 4 ही रन बने। आखिरी गेंद आएगी अब पावर प्लेस की, उसे डालेंगे Dhruv और कोई रन नहीं। तो 6 ओवर के बाद 38 पे 1।
कर दी यार, काफी देर से 3 ओवर से बैठा हूं यहाँ पे।
6 ओवर में 38 रन, यानी यहाँ पावर प्ले का भरपूर इस्तेमाल नहीं कर पाई हैं bengal tigers और बिल्कुल कोई मोमेंटम उनके पारी में नहीं आई है। टॉप स्कोरर्स Indrasish 9 पे नाबाद, लेकिन उसके लिए उन्हें लगे हैं 19 गेंदें और वहीं जॉय ने 12 गेंदों पर 9 रन बनाए थे और Jisshu जो कि कप्तान है वो 2 पे नाबाद है। तो मुश्किलें फिलहाल उनके लिए बढ़ती हुई। एक ही विकेट गिरा था और तब स्कोर था 29। मैं हूं देवान सेन, मेरे साथ अब कमेंट्री बॉक्स में मौजूद है अतुल वासन। अतुल, काम तो काफी मुश्किल यहां पे बनता जा रहा है बंगाल के लिए।
असंभव, हालांकि कहना नहीं चाहिए, पर जितनी क्रिकेट देखी है, खेली है, असंभव भी मिरेकल होते हैं, जो कभी चमत्कार हो जाए तो वो संभव हो सकता है। यहाँ वो भी होता नजर नहीं आ रहा मुझे, क्योंकि जानते हैं टीम की कैपेसिटी क्या है, और एक तरह से अगर कहीं 170-80 के आसपास रोक लेते तो फिर गेम बनने की ज़्यादा उम्मीद थी। ये स्कोर ऐसा है कि और इसी होम ग्राउंड पे ये टीम जो है, इनकी गेंदबाज भी बहुत सेट हो चुके हैं, उन्हें अंदाज़ा है कि कौन सी लेंथ हिट करनी है। हालांकि Pradeep ने कुछ ज़्यादा ही जोर लगा दिया, अगर विकेट विकेट गेंदबाजी करते तो 1-2 विकेट आउट कर लेते अब तक। ओह, आखिरकार स्लॉट में आई है और बहुत ही बढ़िया शॉट। Jisshu ने ऐसी बल्लेबाजी पिछले हफ्ते हैदराबाद में की थी और दिखाया था कि क्या टैलेंट है उनके पास। तो बीच बीच में ऐसे हिट लगे तो कुछ काउंटर पंचिंग होनी जरूरी है। आप एक ही तरह सिर्फ डिफेंड करते रहे और पंचेस खाते रहे, ऐसे क्रिकेट में मजा नहीं आएगा।
जी हाँ, एक फायदा है छक्का मारने का कि पावर प्ले के जो फील्ड रिस्ट्रिक्शंस है उसका जो सवाल है वो बिल्कुल मिट जाता है इक्वेशन से, और ऐसा ही देखने को मिला था Rajeev के पारी में, 15 छक्के लगाए थे। तो बड़े शॉट्स अगर आए तो फिर भी थोड़ी सी उम्मीद की किरण बन सकती है, लेकिन अभी भी बहुत मुश्किल। रिक्वायर्ड रन रेट अभी भी लगभग 16 के करीब, काफी मुश्किल काम है। 212 रनों की जरूरत 82 गेंदों पे। अगर ये मैच हारेंगे तो bengal tigers सेमीफाइनल्स की रेस से बाहर। शॉट अच्छा था लेकिन एक ही रन मिला, और ये एक और फर्क है दोनों टीम्स के बीच। karnataka bulldozers की रनिंग बिटवीन the wickets काफी अच्छी नजर आई थी।
देखिए, अनफेयर भी है, मुझे लगा कि क्योंकि karnataka bulldozer एक साथ काफ़ी सालों से खेल रहे हैं और कॉम्बिनेशन बहुत ज़बरदस्त बन गया है, इस मैदान का बहुत ज़्यादा अंदाज़ा भी है। bengal tigers अभी हाल ही में 2-3 साल में उन्होंने टीम फॉर्म की है और अभी टैलेंट पूल जो है इतना फैलाया नहीं है, अभी तक प्लेयर्स जो है स्टार परफॉर्मर्स सेट नहीं हो पाए हैं, तो वक्त लगेगा। और मैं ये नहीं मान सकता कि एक इंडस्ट्री में इतना टैलेंट हो और दूसरी इंडस्ट्री में खिलाड़ी ना हो, तो उन्हें थोड़ा सा और सीरियसली इसको लेना होगा और ढूंढने होंगे जो इंटरेस्टेड हैं, जिनमें पैशन है, टैलेंट है, और उनको पूरी तरह से टेक्निकल हेल्प मिले, कोचिंग मिले, तो स्तर जो है, स्टैंडर्ड जो है बढ़ जाएगा।
फिलहाल ये ओवर काफी अच्छा गुजरा है bengal tigers के लिए। 9 रन बन चुके हैं, एक गेंद अभी भी बाकी है। तरुण चंद्रा जो कि है नए गेंदबाज। 47 पे 1 bengal tigers, बहुत बड़ा लक्ष्य उनके सामने। 256 रन्स की जरूरत थी और उनमें से सिर्फ 47 यहां पे बन चुके हैं पहले 7 ओवर्स के अंदर। ओ, क्या ये ड्रॉप था। तरुण चंद्रा थोड़े से मायूस, लेकिन ओवर की समाप्ति 7 ओवर के बाद 47 पे 1।
11 बजे चलेगा मिनिमम, 11 बजे, 11:30 तक, वही 12, 12:15।